सो डियर स्टूडेंट्स, बहुत खुशी की बात है, हम बहुत खुश हैं कि आपने सारे क्वेश्चंस पिछली बार के आपने सॉल्व किया, जो असाइनमेंट हमने दिया था सभी बच्चों ने उसको इंटरेस्ट के साथ सॉल्व किया। तो देखें कि टीचर्स बच्चों को मोटिवेट करते हैं और बच्चों की वर्किंग से हम टीचर्स मोटिवेट होते हैं। तो ऐसे ही आप अपना वर्किंग अपना हंड्रेड परसेंट देते रहिए, जिससे हम लोग और आगे जाएं और आपको ज़्यादा चीज़ें बताने की हमारे अंदर में इच्छा हो, है ना। पिछली बार जैसे हमने बताया था कि फ़िज़िक्स को पढ़ने के लिए हमको मैथमेटिक्स पढ़ना क्यों ज़रूरी है, तो आपने एस सी वर्मा साहब का नाम सुना होगा, जो आईआईटी कानपुर में फ़िज़िक्स के प्रोफेसर थे, अब रिटायर हो गए हैं। और उन्होंने अपनी बुक कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स में लिखा है कि if physics is the journey then mathematics is the luxury coach which will lead you to your destination. तो इसका मतलब ये हुआ कि हमको फिजिक्स को अगर अच्छे से समझना है तो उसके लिए मैथमेटिक्स का नॉलेज बहुत ज़रूरी है। अब जो हम टूल यहाँ पर समझने आए हैं मैथमेटिक्स का, ये वो ब्रांच है जो आप पहले भी पढ़ चुके हो, क्लास टेंथ में ही जस्ट अभी पढ़ के आए हो, और वो है Trigonometry. आप जानते हो कि ये राइट एंगल ट्रायंगल पर पूरी बेस्ड होती है, है ना। तो इसी पर हम आज अपना डिस्कशन फोकस करेंगे। बहुत सारी चीज़ें आपकी पढ़ी हुई होंगी, हो सकता है कि कुछ पॉइंट्स नए आपको मिलें, ध्यान से एक बार देखना है, फिर हम आगे चलेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो पहले यहाँ पर हमने आपको ये सर्कल दिखाया है और उसमें ये आर्क दिखाया है और ये रेडियस दिखाया है। एंगल इज इक्वल टू हमको मेज़र करना होता है तो angle is equal to arc upon radius. ये दोनों लेंथ हैं, तो ऐसा लगता है कि ये इनकी यूनिट ऐसे नहीं आएगी, लेकिन एंगल की यूनिट को हम लोग रेडियन में लिखते हैं। तो वन रेडियन कैसे डिफाइन करते हैं? अगर ये लेंथ ऑफ आर्क रेडियस के बराबर हो जाती है तो जाहिर सी बात है कि आर्क की लेंथ रेडियस के बराबर हो जाएगी, तो यहाँ पर वन आएगा और वो वन जो है वो रेडियन कहलाएगा। खैर, तो एंगल इज इक्वल टू आपका फार्मूला आप जानते हो, आर्क अपॉन रेडियस। अब जो अभी रेडियन की बात हम कर रहे थे, और आप जानते हो कि एंगल को डिग्री में भी लिखा जाता है, तो यहाँ पर आप देखो कि ये आर्क अगर हम पूरा ले लें सर्कल का, तो कितना लिखेंगे आप पूरी लेंथ को आर्क की टू पाई आर और रेडियस उसका आर है, और ये पूरा ये जो एंगल बनेगा वो आप जानते हो कि ये एंगल जब बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा टोटल एंगल 360 डिग्री बनता है। तो यहाँ 360 डिग्री जो है वो इज इक्वल टू कितने रेडियन आ गया, आर आर कैंसिल हो गया तो टू पाई रेडियन। तो यहाँ पर ये आपका रिलेशनशिप रेडियन में और डिग्री में आ गया। तो वन degree is equal to आपके पास आएगा pi by one eighty radian, one eighty degree में पाई रेडियन, 360 डिग्री में टू पाई रेडियन, ऐसे 90 डिग्री में pi by two radian, 45 degree pi by four. तो इस तरीके से हम इनको pi by two, pi by four, pi use करेंगे तो आप डिग्री में उसका कन्वर्जन जानते हो। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज में फंडामेंटल आप पढ़ते हो कि sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse, tan theta is equal to perpendicular upon base. और जब साइन थीटा कॉस थीटा मालूम हो तो आप टेन थीटा निकाल लेते हो, sine theta by cos theta. तो इसमें ज़्यादा हमको बताने की ज़रूरत नहीं है। आप बताओ साइन थीटा का रेसिप्रोकल अगर हम लेते हैं तो क्या आता है, कोसेक थीटा। कॉस थीटा का रेसिप्रोकल लेंगे तो सेक थीटा आ जाएगा। Cot theta is equal to one by tan theta. तो अगर साइन थीटा कॉस थीटा मालूम हो गए तो बाकी सारे एंगल्स आप निकाल सकते हो। कुछ आइडेंटिटीज़ जो हमको यूज़ करना पड़ता है उनको हम ज़रूर ध्यान में रखेंगे, बहुत important. Sine square theta plus cos square theta is equal to one, sec square theta minus tan square theta is equal to one, cosec square theta minus cot square theta is equal to one. ये आइडेंटिटीज़ आप लोगों को मालूम है। तो बताओ साइन स्क्वायर थीटा को अगर कॉस स्क्वायर थीटा में कन्वर्ट करना होगा तो क्या लिखेंगे, sine square theta is equal to one minus cos square theta. तो इस तरीके से हम उसको कन्वर्जन एक दूसरे में कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर फिजिक्स में ये जो हम ट्रायंगल बना करके आपको यहाँ पर वैल्यूज़ निकलवा रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा यूज़ में आती हैं, है ना, क्योंकि आपको sine thirty, sine forty five, sine sixty ये वैल्यू तो मालूम है, लेकिन फिजिक्स में अधिकतर होती है ना साइन थर्टी सेवन निकालो, फिफ्टी थ्री निकालो। तो ये ज़रा देख लें इस ट्रायंगल में, ये बड़ा आसान ट्रायंगल है, इसमें बहुत ही आसानी से वैल्यू याद हो जाती है। जैसे यहाँ पर थर्टी सेवन डिग्री है, राइट एंगल है, तो ये वाला कितना होगा, फिफ्टी थ्री डिग्री होगा। आपने डिग्री देख लिया तीन एंगल्स। हम्म। यहाँ पर देखें थर्टी सेवन के सामने का एंगल ये 37 डिग्री के सामने का साइड, 53 डिग्री के सामने का साइड और 90 डिग्री के सामने का साइड। तो जो कम डिग्री है उसके थ्री है, उसके बाद जो आया उसके सामने का साइड फोर है और सबसे बड़ा फाइव है। थ्री फोर फाइव ये साइड्स हैं। तो आप बताएँ साइन थर्टी सेवन की वैल्यू क्या होगी? जब साइन थर्टी सेवन आप ध्यान से देख रहे हो तो ये बेस हुआ, ये परपेंडिकुलर हुआ, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो थ्री बाई फाइव हो गया साइन थर्टी सेवन। ऐसे अगर हम कॉस थर्टी सेवन पूछते तो क्या बोलते हैं आप? फोर बाई फाइव। अच्छा, साइन फिफ्टी थ्री अगर जब हम पूछते हैं तो आपका ये बेस हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो आपका आंसर साइन फिफ्टी थ्री का हो जाएगा फोर बाई फाइव। तो यहाँ पर sine fifty three four by five है। ऐसे कॉस फिफ्टी थ्री क्या हो जाएगा? थ्री बाई फाइव। ये वैल्यू बहुत ज़्यादा यूज़ में आती है, इसलिए पर्टिकुलरली हमने ये वैल्यूज़ को आपके सामने रखा। टेन थर्टी सेवन की वैल्यू आप जानोगे तो tan thirty seven is equal to three by four और tan fifty three is equal to four by three. तो ये आपको वैल्यू ध्यान में रखना है, ये बार बार फिजिक्स में यूज़ में आती हैं। अच्छा, अब हम आपको ये जो वैल्यूज़ हैं जिनको आपको मालूम है कि जैसे sine zero degree is equal to zero, sine thirty degree is equal to half, sine forty five degree is equal to one by root two, sine sixty degree is equal to root three by two और sine ninety degree is equal to one. अगर ये आप लिख लेते हो तो कॉस को आप यहीं से लिख सकते हो, जिसके लिए ये ज़ीरो है, ज़ीरो डिग्री के लिए ये वन रहता है, जिसके लिए ये वन था ये ज़ीरो रहता है नाइन्टी डिग्री के लिए। फोर्टी फाइव डिग्री पर ये दोनों वैल्यू बराबर होती हैं और थर्टी और सिक्सटी में आप देखते हो कि ये जो थर्टी डिग्री पर है इसकी वैल्यू सिक्सटी डिग्री पर होती है, ये जो सिक्सटी डिग्री डिग्री पर है इसकी वैल्यू थर्टी डिग्री पर होती है। तो ये आप बहुत आसानी से इनको लिख सकते हो। यहाँ पर हो सकता है आपको कि कुछ नयापन मिले अगर आपने ये वैल्यू अभी ज़्यादा नहीं देखी 90 के बाद। तो यहाँ पर हम जैसे यहाँ पर साइन थीटा की वैल्यू जब 90 से चलते हैं ना, तो यहाँ पर 90 के बाद 120, 135, 150 और 180। आप इनमें रिलेशन देखोगे तो यहाँ 90 से ये 30 ज़्यादा है तो ये 30 कम है, ये 45 ज़्यादा है तो यहाँ 45 कम हो गया। इसी तरीके से अगर ये 60 ज़्यादा है तो ये 60 कम हो गया। तो इनसे रिलेशनशिप है कैसे हम पढ़ते हैं। और आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ ये 90 डिग्री पर हो, इसके आगे वाली value root three by two, तो यहाँ रूट थ्री बाई टू, ये वाली वन बाई रूट टू थी, वन बाई रूट टू है ना, ऐसी ये वन बाई टू, ये ज़ीरो।
इसमें लेकिन यहाँ पर क्या करना पड़ता है कि वन बाई, यहाँ पर तो आपने पॉजिटिव लिखा था, इसमें नेगेटिव लिखना पड़ता है। ये minus one by two, minus one by root two, minus root three by two, minus one. तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ऐसा क्यों हो गया कि यहाँ पर इसके लिए पॉजिटिव है, है ना, और इसके लिए नेगेटिव आया। तो ये अभी क्लियर होने वाला है, क्योंकि ये जो हमने अब आपको यहाँ पर बता रहे हैं ये फोर क्वाड्रेंट्स के बारे में बता रहे हैं। और आप अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैल्यू मालूम है ना ज़ीरो से लेकर के 90 डिग्री तक, आप बाकी क्वाड्रेंट में बहुत आसानी से निकाल लोगे, क्योंकि हम आपको वो वैल्यू निकालने के लिए सारे फार्मूला अभी बताने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आने वाली हैं। तो आइए हम पहले आपको बताएं कि ये फोर क्वाड्रेंट्स क्या हैं और ये जो A S T C rule लिखा हुआ है ये क्या चीज़ है। तो यहाँ पर ये देखो, हमने zero degree, ninety degree, one eighty degree, two seventy degree और थ्री सिक्सटी डिग्री, 90 90 डिग्री के हमने फोर क्वाड्रेंट्स बना रखे हैं। पहला क्वाड्रेंट हमारा ज़ीरो डिग्री टू 90 डिग्री का है, फर्स्ट क्वाड्रेंट। दूसरा वाला 90 डिग्री टू 180 डिग्री का है। तीसरा क्वाड्रेंट जो है 180 से 270 और 270 से 360 तक फोर्थ क्वाड्रेंट है। अच्छा, इन क्वाड्रेंट्स में ये जो आपकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज की वैल्यू हैं उसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारी वैल्यू पॉजिटिव होती हैं, ये ऑल पॉजिटिव। दूसरे क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होगा, जाहिर सी बात है साइन के साथ कोसेक भी पॉजिटिव होगा, तो साइन पॉजिटिव। यहाँ पर टेन पॉजिटिव थर्ड क्वाड्रेंट में। अभी हम साइन कॉस और टेन में फोकस कर रहे हैं, है ना, बाकी कोसेक सेक और कॉट आप अपने आप उससे निकाल लोगे। तो यहाँ ऑल पॉजिटिव, यहाँ साइन पॉजिटिव, यहाँ टेन पॉजिटिव और यहाँ पर कॉस पॉजिटिव। तो आप देख सकते हो ए एस टी सी आपके सामने आया। इसको याद करने के लिए बहुत सारे रूल्स हैं, जरा देखें। ये थ्री हमने लगा रखे हैं, कैसे याद करोगे? या तो आप ए एस टी सी याद कर लो, या all silver tea cups, all ये एस से सिल्वर बना लें, टी बना लें, कप्स बना लें, है ना। ये add sugar to coffee, A S T C, ये देखो after school to college, A S T C. कुछ भी याद करो, आपको ए एस टी सी ही याद करना है। यानी ऑल पॉजिटिव, दूसरे में साइन पॉजिटिव रहेगा, तीसरे में टेन और चौथे में कॉस। तो ज़रा देखें ऐसा क्यों। तो ये देखें, जैसे फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारा एंगल है, तो यहाँ पर ये एक्स और वाई एक्सिस में हम देख रहे हैं। तो आपको ध्यान में रखना कि अगर एक्स एक्सिस में हम जाते हैं पॉजिटिव में तो पॉजिटिव लेना, नेगेटिव में जाएंगे तो नेगेटिव लेना, वाई का ऊपर पॉजिटिव रहता है, नीचे नेगेटिव रहता है। तो ये बेसिक चीज़ें आपको पता है। अब जैसे यहाँ पर हमने ये थीटा बनाया, तो आप देखें ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो ये जो है इसके लिए ये परपेंडिकुलर है, देखो जिसका एरो के साथ आपको ले जाना है ये, तो परपेंडिकुलर ऊपर गया, तो जब ऊपर गया है तो जाहिर सी बात है वो पॉजिटिव हुआ, तो परपेंडिकुलर पॉजिटिव है और यहाँ बेस भी पॉजिटिव है, ये एक्स पॉजिटिव एक्सिस में जा रहा है। तो बेस और जब परपेंडिकुलर दोनों पॉजिटिव हों तो इस क्वाड्रेंट में यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन भी पॉजिटिव आएगा, कॉस भी पॉजिटिव आएगा, तो टेन भी पॉजिटिव हो जाएगा और बाकी सब पॉजिटिव हो जाएंगे, इसलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव। अब आप कहोगे सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक ही पॉजिटिव क्यों? तो उसके लिए हमने ये डायग्राम आपके लिए बना रखा है, ज़रा समझें कि जैसे ये थीटा आपने ज़ीरो से बढ़ा करके 90 से भी बढ़ा कर दिया और यहाँ पर आप सेकंड क्वाड्रेंट में ले आए, सेकंड क्वाड्रेंट में थीटा आ गया। थीटा को देखें हमेशा एक्स एक्सिस से मेज़र करना है और यहाँ पर आपको एंटी क्लॉकवाइज ले जाना है, वो पॉजिटिव वैल्यू मानी जाती है, है ना। हमेशा इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलाना है और एक्स एक्सिस से आपको शुरुआत करनी है। तो ये थीटा है और ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गया, तो ये आपका है ना, ये हाइपोटेन्यूज है ये जो है। अब इसका एरो आप देख रहे हो, अब इसका बेस और इसका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर जो है वो जाहिर सी बात है एक्स के साथ परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और जो यहाँ वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है उसको हम बेस हमारा बन जाएगा। तो इसके लिए ये परपेंडिकुलर है, बताओ आप पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ये ऊपर जा रहा है तो पॉजिटिव, वेरी नाइस। तो जब परपेंडिकुलर पॉजिटिव है तो क्या पॉजिटिव बनेगा, साइन पॉजिटिव बनेगा, लेकिन यहाँ का बेस एक्स के अपोजिट में आ गया तो कैसा हो गया, नेगेटिव, और बेस के नेगेटिव हो जाने से क्या हो जाएगा, कॉस नेगेटिव हो जाएगा। तो परपेंडिकुलर इसका पॉजिटिव है और बेस नेगेटिव है, इसलिए यहाँ पर ये परपेंडिकुलर के पॉजिटिव हो जाने से साइन पॉजिटिव आएगा, लेकिन बेस के नेगेटिव हो जाने से कॉस नेगेटिव आ जाएगा। तो यहाँ पर साइन पॉजिटिव मिलता है। थर्ड क्वाड्रेंट में अगर आप कहते हो कि यहाँ पर टेन पॉजिटिव क्यों, साइन और कॉस दोनों नेगेटिव क्यों हैं, तो ज़रा देखें, ये डायग्राम आपको थर्ड क्वाड्रेंट में ले जाता है। ये आपका एरो है ये, है ना, जो कि एंगल बना रहा है थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में है। अब इसका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हमने कहा हमेशा एक्स एक्सिस से मिलाने वाली लाइन है ना, तो यहाँ पर ये लाइन है और यहाँ पर इसका ये आपने देखा बेस कहलाएगा, ये ये परपेंडिकुलर, ये बेस। तो आप बताओ क्या आपको परपेंडिकुलर नीचे नहीं दिख रहा? दिख रहा है, नेगेटिव होगा, परपेंडिकुलर नेगेटिव। बेस क्या आपको अपोजिट डायरेक्शन में नहीं दिख रहा है एक्स के? दिख रहा है, वो भी नेगेटिव। दोनों जब नेगेटिव हुए तो यहाँ पर साइन और कॉस दोनों नेगेटिव आएंगे, और जब वो दोनों नेगेटिव आएंगे तो टेन पॉजिटिव हो जाएगा और इसलिए कॉट पॉजिटिव होगा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव। फोर्थ क्वाड्रेंट में आप बताओ खुद ही यहाँ पर देख करके कि कैसे कॉस बस पॉजिटिव है। अब आपका एंगल यहाँ से यहाँ तक ये थीटा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में आप पहुँच गए। तो ज़रा देखें, ये एरो है, अच्छा इसके साथ आपने ये एक्स एक्सिस से मिलाया है ना, यहाँ पर ये परपेंडिकुलर हो गया और ये बेस हो गया। तो बताओ बेस कैसा है? बेस पॉजिटिव है। परपेंडिकुलर कैसा है? परपेंडिकुलर नेगेटिव है, नीचे आ रहा है एरो की तरफ, तो परपेंडिकुलर नेगेटिव हो गया तो यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव हो गया, और बेस पॉजिटिव है तो कॉस पॉजिटिव हो गया, इसलिए यहाँ कॉस पॉजिटिव होगा और सेक पॉजिटिव होगा। तो ऐसे हमको पॉजिटिव नेगेटिव को ध्यान में रखना है इन फोर क्वाड्रेंट्स में। उसके बाद आप जो वैल्यू निकालने की हम बात कर रहे थे कि देखें sine 90 minus theta is equal to cos theta है, तो अगर हमको साइन 30 की वैल्यू और 60 की वैल्यू में रिलेशनशिप देखना है तो देखें 90 minus thirty, sine 90 minus thirty is equal to क्या होगा? कॉस 30। तो साइन 90 माइनस थर्टी मतलब साइन 60, साइन 60 किसके बराबर है? कॉस 30 के बराबर है। आप जानते हो साइन 60 और कॉस 60 बराबर थे। तो ऐसा क्यों हुआ? आपके पास ये क्वेश्चन होना स्वाभाविक है कि sine 90 minus theta is equal to cos theta क्यों हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो 90 माइनस थीटा है, आप देखो ये थीटा बनाया हमने, और ये वाला एंगल कौन सा होगा? 90 माइनस थीटा होगा। अब आप खुद ही बताओ कि साइन थीटा का जो यहाँ पर परपेंडिकुलर है, ऊपर की तरफ जा रहा है, ये परपेंडिकुलर है, क्या यही परपेंडिकुलर इसका 90 माइनस थीटा का यहाँ पर बेस नहीं बन गया? और इसका जो बेस था वो उस, इस एंगल का क्या बन गया? परपेंडिकुलर बन गया। तो यहाँ पर जो चीज़ साइन थीटा में आती थी वहाँ पर वो कॉस थीटा में आएगी। हाइपोटेन्यूज दोनों के लिए बराबर हैं। इसके लिए साइन, इसके लिए जो थीटा के लिए जो परपेंडिकुलर था वो 90 माइनस थीटा के लिए बेस बन जाता है। तो ये उसका कारण है कि साइन कॉस में क्यों बदल जाता है। तो साइन जो है वो कॉस में बदला तो 90 माइनस थीटा के लिए कॉस थीटा हो गया, और cos 90 minus theta is equal to sine theta हो जाता है। तो इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो कि यहाँ पर कॉस और साइन क्यों, और पॉजिटिव नेगेटिव कैसे करना है वो आप कहोगे कि 90 माइनस थीटा भी तो आपका कहाँ रहेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा, तो दोनों पॉजिटिव हैं। लेकिन 90 प्लस थीटा आप कर दोगे तो किस क्वाड्रेंट में पहुँच गए, सेकेंड क्वाड्रेंट में। और सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव होता है, साइन पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर जो सेकंड क्वाड्रेंट आ रहा है इसमें साइन पॉजिटिव होगा, तो साइन 90 प्लस थीटा ये बदल तो जाएगा नेचर, है ना, ये कॉस में बदल जाएगा लेकिन पॉजिटिव रहेगा। लेकिन कॉस जो है सेकंड क्वाड्रेंट में कैसा था, कॉस सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव था, तो यहाँ पर जो कॉस 90 प्लस थीटा है वो माइनस साइन थीटा में बदल गया, नेचर बदला लेकिन उसका साथ साथ माइनस यानी साइन भी बदल गया। तो ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है कि 90 हो तो साइन कॉस में बदल जाता है, कॉस साइन में। साइन पॉजिटिव नेगेटिव होंगे, क्या होंगे वो हम क्वाड्रेंट देख के बता देंगे। इसी तरीके का फार्मूला जैसे 90 के लिए लिखते हो, ये 270 के लिए भी लिखा जाता है, बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि 270 माइनस थीटा अगर है तो आप थर्ड क्वाड्रेंट में हैं, वहाँ पर साइन भी नेगेटिव होगा और कॉस भी नेगेटिव होगा, लेकिन नेचर बदल जाएंगे, साइन कॉस में बदल जाएगा नेगेटिव के साथ, कॉस साइन में बदल जाएगा नेगेटिव के साथ, दोनों नेगेटिव होंगे, थर्ड क्वाड्रेंट है। लेकिन आप फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंच गए तो वहाँ पर कॉस नेगेटिव नहीं होता, है ना, वहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है। तो यहाँ जब आप फोर्थ क्वाड्रेंट में आओगे तो नेचर बदला, साइन कॉस में बदला, लेकिन साइन का माइनस में वैल्यू आएगी, तो माइनस कॉस थीटा, और कॉस 270 प्लस थीटा जो होगा वो साइन थीटा में रहेगा, वो पॉजिटिव वैल्यू देता है। तो ये चीज़ हम लोगों को ध्यान में रखना है। तो 90 के लिए वो साइन कॉस में, कॉस साइन में, ये चीज़ें आप देख लिए, और प्लस में माइनस में क्या होगा वो आप डिसाइड करोगे कि किस क्वाड्रेंट में वो है। ऐसे 180 के लिए हम आपको बता दें कि जैसे साइन 180 माइनस थीटा है, ये इसका नेचर नहीं बदलता, साइन साइन में ही रहता है। क्यों रहता है, यहाँ पर देख लें, ये, ये डायग्राम हमने बनाया हुआ है, आप देख पा रहे हो, यहाँ पर ये नाइन, ये 180 माइनस थीटा है, यहाँ पहुँच गए आप। तो ये जो है इसके साथ ये बेस बना है आपका और ये परपेंडिकुलर बना है, और जो ना, ये 180 माइनस थीटा के लिए जो बेस बना है इसको आप देखेंगे, आप ये जो बेस और परपेंडिकुलर है वही थीटा के लिए बेस और परपेंडिकुलर है, तो इसलिए इसका नेचर नहीं बदलता है कि साइन 180 माइनस थीटा के लिए जो बेस है वही साइन थीटा के लिए बेस है, परपेंडिकुलर जो है थीटा के लिए भी परपेंडिकुलर वही है जो 180 माइनस थीटा के लिए है, इसलिए यहाँ पर इसका नेचर नहीं बदलता है। तो यहाँ साइन 180 माइनस थीटा जो है किस क्वाड्रेंट में होगा, 180 माइनस थीटा आप कहोगे सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा। साइन अपना नेचर चेंज नहीं करेगा, तो साइन अपना नेचर चेंज नहीं करता, लेकिन वो क्या होगा, पॉजिटिव वैल्यू देगा। और कॉस अपना नेचर चेंज नहीं किया लेकिन वो नेगेटिव वैल्यू देगा, क्यों, क्योंकि वो सेकंड क्वाड्रेंट में है। थर्ड में पाई के साथ नेचर चेंज नहीं करता, साइन साइन में रहता है, कॉस कॉस में रहता है, लेकिन प्लस या माइनस, अब आप कहोगे ये जो है थर्ड क्वाड्रेंट है, थर्ड में दोनों नेगेटिव थे, इसलिए यहाँ पर ये दोनों नेगेटिव आ गए। ऐसे ही 360 के साथ आप देखो, 360 माइनस थीटा यानी कौन सी क्वाड्रेंट में पहुंच गए आप, फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंच गए। इसमें आपको 360 माइनस थीटा के लिए आप कहोगे कि यहाँ इसका नेचर चेंज नहीं होगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में जैसे यहाँ पर 180 के लिए चेंज नहीं हुआ, 360 के लिए भी नहीं होगा। 90 और 270 के लिए नेचर चेंज होता है, लेकिन प्लस या माइनस क्वाड्रेंट को देख करके कॉस वाला कॉस में रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, साइन वाला साइन में रहेगा, नेगेटिव रहेगा। अब लास्ट में ये बड़ा important, sine minus theta minus sine theta हो जाता है, cos minus theta cos theta ही रहता है। क्यों? ये देख लें, ये थीटा अगर हमने लिया हुआ है तो माइनस थीटा नीचे आएगा। अब ये थीटा के लिए आप देखोगे कि जो परपेंडिकुलर है, बेस है, तो परपेंडिकुलर यहाँ पर माइनस थीटा के लिए नीचे हो गया, लेकिन बेस वही रहा, तो बेस नहीं बदलता, लेकिन परपेंडिकुलर उल्टा हो जाता है। तो इसलिए साइन की वैल्यू नेगेटिव में आ जाती है, कॉस की वैल्यू पॉजिटिव ही रहती है। तो ये आपने वैल्यूज़ किस क्वाड्रेंट में क्या होंगी और उनकी वैल्यू कैसे निकालेंगे वो आप लिख सकते हो। और इससे आप अगर ये चीज़ें हैं कि साइन 90 माइनस थीटा के लिए यहाँ पर कर लिए, तो यहाँ 180 माइनस थीटा का भी फार्मूला लग सकता है। आप बताओ साइन 120 है, यानी साइन 180 माइनस 60 हुआ, और sine 180 minus 60 is equal to sine 60, इसलिए जो साइन 60 है वही साइन 120 है। तो इन फार्मूला से आप इनको ज़रूर वेरीफाई करके देखो, जिससे कि आपको ये सारी वैल्यूज़ याद हो जाएंगी, समझ में आ जाएंगी। बहुत ज़्यादा जो यूज़ करते हैं हम लोग, वो यूज़ करते हैं 90 डिग्री के लिए, 30, 45, 60 डिग्री के लिए और 180 डिग्री के लिए बहुत यूज़ होता है। स्पेशली ये cos 180 is equal to minus one, sine 180 is equal to zero, और वो जो 37 53 वाला हमने बताया उनको, तो ये वैल्यूज़ आपको ध्यान में रखना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला जो आपको फिजिक्स में यूज़ में आती हैं, बहुत से यूज़ में नहीं भी आते हैं, लेकिन फिर भी हमने सारे फार्मूला लिख दिए हैं आपके लिए, जिससे कि आपको ध्यान में रहेगा, तो मैथ्स में भी काम आएगा। तो ज़रा देखें, साइन ए प्लस बी, इसका जो एक्सपेंशन हम करते हैं sine A cos B plus cos A sine B, बहुत ही आसान है इसको याद करना। और इसी से हमने बनाया हुआ है ये फार्मूला, देखें ये यहाँ पर दिखेगा आपको, sine two A is equal to two sine A cos A. कैसे बन गया? क्योंकि यहाँ पर sine A cos B plus cos A sine B, आप खुद ही देखो ए और बी बराबर हो जाएंगे, बी की जगह में भी ए लिखोगे तो ये साइन टू ए बना, साइन ए कॉस ए हुआ, कॉस ए साइन ए हुआ, तो क्या two sine A cos A नहीं हो गया? ये वही चीज़ लिखी हुई है, two sine A cos A, यहाँ पर sine two A is equal to, ये बहुत काम में आती है, इसलिए हम स्पेशली इसको बता रहे हैं। Cos A plus B is equal to देखें Cos A cos B minus sine A sine B है। तो आप बताओ ए और बी को बराबर कर देंगे तो यहाँ कॉस टू ए हो जाएगा और ये कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा और ये साइन स्क्वायर ए हो जाएगा। तो cos two A is equal to हो जाएगा cos square A minus sine square A. बहुत ज़्यादा यूज़ में आने वाली है। और देखो साइन स्क्वायर ए को क्या आप one minus cos square A लिख सकते हो? तो जब वो माइनस ऑफ ब्रैकेट में one minus cos square A लिखोगे तो वो माइनस कॉस स्क्वायर ए इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा two cos square A minus one. अच्छा, तो cos two A is equal to, ये भी बहुत यूज़ होता है। इसके अपोजिट अगर हम कॉस स्क्वायर ए को one minus sine square A लिखते तो ये एक और माइनस साइन स्क्वायर ए था, तो one minus sine square A minus sine square A, तो क्या बन जाता one minus two sine square A. तो इस तरीके से यहाँ पर हम साइन ए और कॉस साइन टू ए और कॉस टू ए की वैल्यू वहाँ से निकाल सकते हैं जो शुरू में आप फार्मूला लिखे हुए हो। ऐसे टेन ए प्लस बी का भी फार्मूला है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. ये भी कभी कभी ही यूज़ में आता है, लेकिन पता होना चाहिए। अच्छा, ए प्लस बी का जो आपने फार्मूला लिखा, प्लस साइन आया था, ए माइनस बी का जब लिखो वैसे ही आपके टर्म्स आएंगे, लेकिन यहाँ पर साइन माइनस हो जाएगा, sine A cos B minus cos A sine B. Cos A minus B is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखें माइनस आया था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, cos A cos B plus sine A sine B. तो यहाँ पर ये माइनस वाला है। अच्छा, यहाँ पर बताओ ए और बी को इक्वल करेंगे तो साइन जीरो हुआ और sine zero is equal to zero होता है, तो क्या ये दोनों टर्म इक्वल हैं, sine A cos A minus cos A sine A, तो ये माइनस होकर के ज़ीरो देंगे, ये वेरीफाई हो रहा है। लेकिन cos zero is equal to one होता है, तो ज़रा देखें तो ए और बी को बराबर करके कॉस जीरो और यहाँ cos square A plus sine square A, आपकी आइडेंटिटी है, cos square A plus sine square A is equal to one, तो cos zero is equal to one आ जाएगा। ऐसे आप वेरीफाई कर सकते हो। टेन ए माइनस बी का फार्मूला बिल्कुल उसी तरीके से, केवल प्लस साइन की जगह में माइनस साइन रहेगा। चलो ये भी फार्मूला आपको फिजिक्स में काम आएंगे, और ऐसा नहीं कि फिजिक्स पढ़ना शुरू किया और शुरू में ही काम आने लगे। ये मैथमेटिकल जो टूल्स पढ़ रहे हैं ये पूरे साल भर के लिए आपके काम के लिए होंगे, इसलिए इनको ध्यान में रखना है, नोट्स बना के रखना है। मालूम चला कि लास्ट टॉपिक में ये काम में आ रहा है, है ना, तो ज़रूरी नहीं कि शुरू में ही, लेकिन आपको इसको समझना होगा, सीखना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। देख लें sine C plus sine D का फार्मूला और sine C minus sine D का फार्मूला। यहाँ पर sine C plus sine D में two sine C plus D by two cos C minus D by two है, और जब माइनस में करेंगे तो कॉस वाला पहले आ गया, साइन वाला बाद में चला गया। एक फार्मूला अगर आप देख लिए दूसरा अपने आप लिख सकते हो।
कॉस में आप आते हो cos C plus cos D, तो यहाँ पर जैसे वो साइन कॉस करता था, ये कॉस कॉस ही करता है प्लस में, two cos C plus D by two, cos C minus D by two. और जब ये माइनस कर दोगे तो फिर वो साइन साइन में करेगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की बात ये है, इससे थोड़ा सा अलग इसलिए है क्योंकि यहाँ ये two sine C plus D by two तो ठीक है, लेकिन ये जो साइन है अब ये सी माइनस डी नहीं है, यहाँ माइनस के लिए ये D minus C by two आता है, ये ध्यान में रखना है। अगर आप सी माइनस डी करोगे तो यहाँ माइनस फिर सामने लगाना पड़ेगा आपको। तो इस तरीके से, और ये फार्मूला हम लोगों ने पहले ही देख लिए हैं, sine two A is equal to two sine A cos A, cos two A is equal to cos square A minus sine square A, या two cos square A minus one, one minus two sine square A, है ना। ये देखो इसी से ये जो है ना अपना, ये जो two cos square A minus one is equal to cos two A था, ये one plus cos two A is equal to उसी से बनाया है टू कॉस स्क्वायर ए। ऐसे यहाँ से बना लिया उसको one minus cos two A is equal to two sine square A. बहुत ज़्यादा यूज़ में आते हैं, इसलिए इनको अलग से हमने लिखा हुआ है कि भाई इनसे दोस्ती बनाना पड़ेगा। ये भी हम यूज़ करते हैं कि साइन थीटा को हम लोग थीटा लिख देते हैं, कब? जब थीटा स्मॉल हो। कॉस थीटा को वन लिख देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारे काम में आएंगी और इसको ध्यान में ऐसे रख सकते हो कि जैसे sine zero is equal to zero, लेकिन cos zero is equal to one, तो स्मॉल एंगल के लिए ये वन की तरफ जाता है और ये स्मॉल एंगल के लिए एंगल की तरफ ही जाता है, इनको रेडियन में लिया जाता है। तो यहाँ पर इतनी बात आपको समझने के बाद अब कुछ हम आपको Trigonometry पूरी करवा दिए, अब कुछ हम आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स बता दें, क्योंकि मैथमेटिक्स जो है वो एक्सटेंसिवली यूज्ड होती है यहाँ। कभी-कभी ऐसे भी फार्मूला आ जाते हैं जो हमारे पढ़े हुए नहीं होते हैं। तो यहाँ पर मैथमेटिक्स में आप जब पढ़ोगे तो पढ़ोगे, पर फिजिक्स में उसका नॉलेज पहले से आप ले लो, कम से कम फार्मूला तो जान ही लो। ज़रा देखें, componendo and dividendo rule, P by Q is equal to A by B हो तो पी प्लस क्यू यानी इसको इसको ऐड करोगे और इससे माइनस करोगे, P plus Q upon P minus Q, तो यहाँ भी वही चीज़ हो जाती है। कभी रेशो आ जाता है तो इसे सॉल्व करने में आसानी होती है। तो ये वाला रूल। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन AP जिसको बोलते हैं, ये सीरीज़ होती है, कभी-कभी उनको सारे टर्म्स को ऐड करना पड़ता है, उसके लिए फार्मूला अगर मालूम हो तो बहुत आसानी से हम ऐड कर सकते हैं। तो देखें इसका जनरल फॉर्म क्या है, इसके टर्म है ए, फिर ए से डी बढ़ गया, फिर इस टर्म से डी और बढ़ गया, ऐसे डी डी हर टर्म में बढ़ाते गए। तो देखें कि दूसरे टर्म में वन डी बढ़ा था, तो एनथ टर्म में कितना डी बढ़ेगा, एन माइनस वन डी बढ़ेगा, है ना। तो ये एन टर्म्स हैं, यहाँ पर ए आपका फर्स्ट टर्म है और डी जो है वो कॉमन डिफरेंस है, है ना। इस ये माइनस ये कर दोगे डी बनेगा, ये माइनस ये कर दोगे डी बचेगा। तो इस तरीके से जो एक टर्म है उसके पहले वाले टर्म को माइनस करने पर वो कॉमन डिफरेंस आपका आता है। तो अगर आप ऐसी सीरीज़ कोई देखो जो एक कॉमन डिफरेंस में बढ़ता हो, जैसे वन है, three, five, seven, nine, eleven, two, two बढ़ता जा रहा है, उनको हम कैसे इन एन टर्म्स का सम करेंगे, उसके लिए फार्मूला है sum of n terms, n by two इंटू ए यानी फर्स्ट टर्म है ये, प्लस ये A plus N minus one D, ये क्या था, ये एनथ टर्म था। तो आपका फार्मूला बन गया कि जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हैं divided by two into first term plus nth term. तो ये फार्मूला आप ध्यान में रखना। ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन ये बहुत काम में आती है। इसका जनरल फॉर्म है, पहला टर्म ए है तो दूसरा टर्म में कुछ मल्टीप्लाई हो गया ए आर, तीसरे टर्म फिर आर मल्टीप्लाई हुआ ए आर स्क्वायर, फिर A R cube, A R to the power four, ऐसे करके आप देखो कि दूसरे टर्म में आपका are to the power one हुआ था, तीसरे टर्म में are to power to था, तो एन टर्म में R to the power N minus one हो गया। ये एनथ टर्म है, ये ए फर्स्ट टर्म है, आर इसका जो मल्टीप्लाई हुआ है हर एक टर्म में जा कर के बढ़ता गया, तो वो आर कॉमन रेशो है। यानी अगर आप थर्ड का सेकंड के साथ रेशो लोगे आर मिलेगा, सेकंड डिवाइडेड बाई वन करोगे आर मिलेगा। तो इस तरीके से ये कॉमन रेशो आता है। इसका एन टर्म्स का सम का फार्मूला आप ध्यान रखना, एस एन जो लिखा हुआ है सम ऑफ एन टर्म्स, ये is equal to A into one minus R to the power N upon one minus R. जाहिर सी बात है आर लेस देन वन होगा। इसी में अगर आपकी इनफाइनाइट सीरीज हो, सबसे ज़्यादा यही फार्मूला यूज़ होता है। तो ये बड़ा आसान फार्मूला है, पहला टर्म उठाइए divided by one minus common ratio से आप इसको डिवाइड कर दीजिए, A upon one minus R. Physics में जो है बहुत आसान चीज़ें यूज़ होती हैं मैथमेटिक्स की। एनीवे, यहाँ पर ये कभी-कभी हम नेचुरल नंबर्स का सम आपको पूछ लिया जाता है, one plus two plus three plus N term N तक, तो आपको N into N plus one by two लगाना है। जैसे हम आप, आपको दे दें one plus two plus three plus ten तक, तो आप कहोगे कि जो टेन आया है इंटू टेन प्लस वन यानी इलेवन हो गया, तो ten into eleven by two, तो आपका फिफ्टी फाइव आंसर हो जाएगा। तो ऐसे फार्मूला अगर हों तो बहुत आसान हो जाता है। स्क्वायर का सम देख लें एन टर्म्स का, one square plus two square plus three square up to N square is equal to क्या है ये, N into N plus one two N plus one by six. Cube का सम, पहला अगर आपको फार्मूला ध्यान में है उसी का होल स्क्वायर कर दीजिए, N into N plus one by two. चलिए कुछ आपको हायर मैथमेटिक्स से हम आपको कुछ फार्मूला बता देते हैं। इनको अगर आप याद कर सको तो बहुत अच्छा है, नहीं याद होते हैं तो कोई बात नहीं है, ये एक्स्ट्रा पॉइंट्स हम आपको बता रहे हैं। ये जब काम में आएंगे तो हम आपको उस टाइम भी बता देंगे जहाँ पर काम में आएंगे, है ना। और ये जो चीज़ें हम लोग मैथमेटिक्स की पढ़ रहे हैं, आपको अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है, बार-बार हम समझने की कोशिश करेंगे और तब भी समझ नहीं आएगी, तो आपको डरना नहीं है, क्योंकि जब भी यूज़ में आएगा फिजिक्स पढ़ते समय वहाँ पर फिर हम बता देंगे आपको, तो कोई चिंता की बात नहीं है।
चलिए e to the power x है तो वहाँ पर सीक्वेंस एंड सीरीज़ में मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं कि ये एक सीरीज़ है। इसको सीरीज़ के फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three, फिर नेक्स्ट टर्म क्या होगा, plus x power four upon factorial four, ऐसे बढ़ाते जाओ इन्फिनिटी तक। तो यहाँ फैक्टोरियल टू का मतलब पता है आपको, हाँ two into one, factorial three का three into two into one, ऐसे पिछली क्लास में जो हम लोगों ने देखा था। अगर आप e to the power minus x रखोगे तो क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स हो जाएगा, फिर माइनस एक्स का स्क्वायर तो प्लस बन जाएगा, तो ये प्लस रहेंगे, जो भी यहाँ पर इवन इस पावर में रहेगा तो वो प्लस आएगा और जो ऑड में रहेंगे वो माइनस आ जाएगा। इस तरीके से e to power minus x का लिख सकते हैं। ऐसे सीरीज़ वहाँ पर लॉग वन प्लस एक्स की, ये जो एल एन लिखा है ना, लॉग है, ये लॉग किस बेस में है, ये ई बेस में है, तो एल एन लिख देते हैं उसको। वन प्लस एक्स की सीरीज़ ये है भाई, x minus x square by two, यानी एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव, फिर plus x cube by three, तो यहाँ पर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, ऐसी सीरीज़ बन जाती है। और यही वन माइनस एक्स कर दोगे तो सब नेगेटिव हो जाएंगे। साइन एक्स भी वहाँ पर सीरीज़, cosx की भी सीरीज़ पढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने देखा कि साइन एक्स या साइन थीटा कॉस थीटा केवल ये नहीं कि उसकी पर्टिकुलर वैल्यू, तो वहाँ पर सीरीज़ में वो लोग पढ़ते हैं हायर मैथमेटिक्स में। तो ये देख लें हम लोग कि sine x is equal to x minus x cube by factorial three plus x to power five by factorial five minus x to power seven by factorial seven. Cos x की value one minus x square by factorial two plus x power four upon factorial four. इस तरीके से इसको बढ़ाते जाना है। अच्छा बताओ, अगर हम x is equal to zero रखें तो ये ज़ीरो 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 सब टर्म ज़ीरो हो जाएंगे, तो sine zero is equal to zero आएगा। अच्छा बताएं, यहाँ पर अगर हम x is equal to zero रखें तो cos zero is equal to क्या बनेगा, वन बचे बनेगा, क्योंकि यहाँ पर सब टर्म्स ज़ीरो हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपने ये कुछ मैथमेटिक्स में यूज़ होने वाली चीज़ें पढ़ी जो फिजिक्स में भी यूज़ होती हैं, और ये Trigonometry हम लोगों ने पूरी देखी। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी पहले से पढ़ी हुई होंगी और कुछ चीज़ें हो सकता है कि नई आई हों, तो उसको आपको ध्यान से देख लेना है। अब हम फिर से आपको कुछ क्वेश्चनियर बना के देंगे, असाइनमेंट देंगे, उनको आप सॉल्व करने की कोशिश करना। जो नहीं बनेंगे वो हम सॉल्यूशन देंगे, इसलिए घबराने की बात नहीं है। इसके बाद जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा डिफरेंशिएशन का, तब मज़ा आएगा हम लोगों को कि फार्मूला लगाओ आंसर पाओ। ठीक है, ठीक है, ऑल द बेस्ट।